सो हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आपका Redmi Note 10 Pro Max है, MI का फ़ोन है, अगर उसका FRP लॉक लग गया है तो उसे UNLOCK कैसे करना है, बस वन क्लिक में आपका फ़ोन UNLOCK हो जाएगा। चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सो हेलो गाइस, मेरा नाम है रेहान और आप देख रहे हैं ReHaN TeCH। तो ये गाइस ये है Redmi Note 10 Pro Max। तो इसका FRP लॉक लग गया, ये देखिए लॉक ऊपर की तरफ। तो इसे कैसे ओपन करना है तो आपको सारी परमिशन पहले दे देनी है। ये सारी परमिशन देने के बाद आपको वाईफाई के सेक्शन पे लेके जाना है और वाईफाई पे आपको कोई भी कनेक्ट कर लेना है, या आपका मोबाइल का हॉटस्पॉट रहेगा वो भी कनेक्ट कर सकते हैं आप। कनेक्ट करने के बाद वाईफाई के एरो पे क्लिक करना है, यहाँ एम आई राउटर सेटिंग मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको राइट साइड में थ्री डॉट मिलेगा, फिर नीचे सेटिंग मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है, फिर नीचे आपको additional setting in the app ये मिल जाएगा, इस पर क्लिक करने के बाद फिर थ्री डॉट पे क्लिक करना है, हेल्प एंड फीडबैक पे क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ सर्च करना है डिसेबल एंड्रॉयड। इस पर सर्च करने के बाद आपको फर्स्ट लिंक पे क्लिक कर देना है। सॉरी मैं फिर से सर्च कर लेता हूँ डिसेबल, और इस पर क्लिक करने के बाद आपको फर्स्ट लिंक पे क्लिक करना है। यहाँ tap to go application setting ये मिलेगा, इस पर क्लिक करना है आपको। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको वो सेटिंग में जाना है फ़ोन की, फिर यहाँ ओपन पे क्लिक करना है। यहाँ पर स्पेशल फीचर्स पे क्लिक करके सेकंड स्पेस ओपन करना है आपको। देखिए थर्ड नंबर पे, इस पर क्लिक करके इसे ओपन करना है, गो टू स्पेस पे, इस पर क्लिक कर देना है। थोड़ा वेट करना होगा आपको, फ़ोन आपका बंद हो जाएगा, फिर अपने आप ही ऑन हो जाएगा। ये देखिए, फिर कंटिन्यू पे क्लिक करना है, यूजिंग अ शॉर्टकट शॉर्टकट पे क्लिक करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है, अगेन टू टाइम्स के लिए आपको स्किप करना है। ये देखिए स्किप करने के बाद आपका फ़ोन बंद हो जाएगा और फिर चालू हो जाएगा। और इसके बाद आपको पावर बटन दबा के इसको रिबूट करना है एक बार। मैं रिबूट कर लेता हूँ। ये देखिए, ये देखिए रिबूट करने के बाद अभी ये फ़ोन बंद हो गया। अब ये पूरी तरीके से बंद होकर वापस से चालू होगा और आपका FRP unlock हो जाएगा। इसमें आपको कोई पीसी की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई सॉफ्टवेयर वगैरह की ज़रूरत है। घर बैठे आप ये कर सकते हैं। इनकेस अगर आपसे नहीं होता तो आप सर्विस सेंटर विजिट कर सकते हैं, नियर में कोई भी रहेगा सर्विस सेंटर आपका एम आई का, तो वहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं। ये देखिए अभी फ़ोन आपका ऑन UNLOCK होने वाला है, थोड़ा टाइम लगेगा गाइस इसमें, ऑलमोस्ट हमारा होने ही वाला है। तो ये देखिए गाइस FRP unlock हो चुका है। तो इसी तरीके से आप UNLOCK कर सकते हैं। So thanks for watching my video guys, please like and subscribe. Thank you.